आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Hello Friends, Question पूछा है Which one of the following organ leaves in the figure correctly matches with its function तो नीचे दिये गए option में से यहाँ पे जो organ leaves बताया है और इसके function के साथ correct match होने वाला option हमें ढूदना है तो यह जो process है वो किस चीज की हो रही है यह पहले हमें समझना है यहाँ पे हमें दिख रहा है कि Rough Endoplasmic Reticulum and Smooth Endoplasmic Reticulum और यह दोनों भी Smooth Endoplasmic Reticulum and Rough Endoplasmic Reticulum यह यहाँ पे present है और यह क्या करेंगे Rough Endoplasmic Reticulum यह बनाएगा protein और इसके साथ Smooth Endoplasmic Reticulum यह बनाएगा lipid अब यह दोनों भी lipid और protein यह modification होने के लिए modification modification मतलब यहाँ पे होगा processing storage packaging यह सारे काम यहाँ पे करेगा गौलगी अपरेटेस तो यह structure है गौलगी अपरेटेस का और यह जो protein है इसका यहाँ पे processing हो रहा है अब प्रोसेसिंग के लिए यह travel कर रहा है गौलगी अपरेटेस के तरफ तो यह जो structure है वो है rough endoplasmic reticulum का और protein synthesis की यह जो process है वो carry हो रही है और option number 3 जो है वो होगा हमारा सही answer और बाकी गौलगी अपरेटेस और protein synthesis तो गौलगी अपरेटेस यह protein synthesis नहीं करता तो यह गलत हो गया गौलगी अपरेटेस और formation of glycolipids तो यह भी गलत है क्योंकि यह गौलगी अपरेटेस के तरफ जा रहा है कहां से endoplasmic reticulum से तो अभी य नहीं हुआ या glycolipid का formation नहीं हुआ तो यह भी हो गया गलत और rough endoplasmic reticulum and formation of glycoprotein यह हो जाएगा गलत क्यूकि rough endoplasmic reticulum में सिर्फ protein का synthesis होता है तो यह भी हो गया गलत तो option number 3 हो जाएगा हमारा सही answer थैंक्यू Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर